खबर मोतिहारी जिले के तुर्कोलिया प्रखंड शेत्र से है जहां हरी सिध्धी विधायक क्रिश्म नंदन पास्वान ने बार्ड से प्रभावित इलागों का दोरा किया और लोगों को बार्ड से सतर करहने की सलहा दी विधायक ने बेलवा बिजलपूर और सपही पंचायत का भी दोरा किया और लोगों से रूबरू हुए और लोगों को हर संभव साहता दिलवाने का अश्वाशन दिया विधायक ने बताया कि बाड से प्रभावित बेलवा, बिजलपूर और सपही पंचायत है जिसमें लगभग 400 से अधिक लोगों के घर में बाड का पानी प्रवेश कर गया है इसको लेकर भी जिला अधिकारी से मिलेंगे और बाड राहत दिलवाने का काम करेंगे साथी विधायक ने बताया कि सुगौली से सटे सिकरहना नदी से सपही मजरिया मन का लगाव होने से मन के जल इस्तर बढ़ जाने से ग्रामीरों को घर में बाड का पानी प्रवेश कर गया है और काफी घर बाड में प्रभावित हुए हैं ग्रामीरों को हर संभव साहदर लवाने का आश्वाशन दिलाए गया है तुर्कवलिया परखंड में तीन पंचायत गेलवा राय बिजुलपूर और सपही बाड से परभावित हुई है नेपाल की पानी आती है जो सुगवली से सके हुए पर पंचायत है और भारी पैमाने पर छक्ती हुआ है पर चार सव घरों में पानी परवेश कर गया है खाना बनाने के लिए चुलप में पानी है लोहों को दीकत हो रहा है खल हम जीला अधिकारी जीसे मांग करेंगे कि चार सव परिवार को नीशी तोर पर मुहाबजा सकार दें और जो फसल छती हुआ है धान की रोपनी नहीं ह हुआ है वह पानी से डूब गया है गल गया है तो जो बिरान सवा सत्र चलने वाला है उसमें जुरदार तरीके से इसको हम उठाएंगे और फसल का मांग करेंगे फसल भीमा का जो किसान जो फसल से बरंबाद हो गया उनका उस फसल मुही विधायक ने कहा कि जिन किसान भाईयों की फसल पूर्ण रूप से छती हुई है उसको फसल का मुआपजा दिलवाय जाएगा